हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आइए बात करते हैं साइंस की। हमारा चैप्टर चल रहा है fibre to fabric, और पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था फाइबर टू वूल, कि फाइबर को वूल में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। आज हम पढ़ेंगे life history of silk moth. तो देखिए टॉपिक, सबसे पहले क्यूरियोसिटी क्वेश्चन आता है बूझो का। Boojho is wondering why a cotton garment cannot keep us as warm in winter as a woolen sweater does. तो बूझो सोच रहा है कि जिस तरह से गर्मियों में हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं तो सर्दियों में ये कॉटन के कपड़े हमें गर्म क्यों नहीं रखते। तो इसका आंसर आप सबने सोचना है और कमेंट बॉक्स में देना है। Activity number 3.4, debate amongst your classmates whether it is fair on the part of humans to rear sheep and then chop off their hair for getting wool. तो आप क्लास में डिबेट कर सकते हैं कि क्या भेड़ों को पालना और उनके बाल काट देना ऊन प्राप्त करने के लिए सही है। आगे टॉपिक है 3.2 silk. Silk fibres are also animal fibres. तो silk fibre भी एनिमल फाइबर्स होते हैं। Silkworm spin the silk fibres. जो सिल्क वॉर्म होते हैं वो स्पिन करते हैं silk fibre को, मतलब silk fibre को वो बनाते हैं। The rearing of silkworm for obtaining silk is called sericulture. तो इसे सेरीकल्चर कहते हैं, सिल्क वॉर्म को पालना ताकि उनसे सिल्क प्राप्त कर सकें। Find out from your mother, aunt, grandmother the kind of silk saris they have. तो अपनी माता से, अपनी आंटी से या अपनी दादी से आप पता कर सकते हैं कि वो किस तरह की सिल्क साड़ी पहनती हैं या कैसी साड़ियाँ उनके पास हैं। List the kind of silk, और उस सिल्क का टाइप लिखिए, क्योंकि सिल्क भी बहुत तरह की होती है, सिर्फ एक ही तरह की नहीं होती। आपको सिल्क के बारे में नॉलेज करके कि कितनी वैरायटीज़ हैं वो लिस्ट करना है, लिखना है। Life history of silk moth. The female silk moth lays egg. जो silk moth होता है, जो फीमेल है वो एग देती है। From which hatch larva which are called caterpillars और सिल्क वॉर्म्स। तो उसमें से लार्वा निकलते हैं। जैसे एग होता है, जैसे मुर्गी के अंडे की बात करते हैं तो मुर्गी उस अंडे के ऊपर बैठी रहती है जिसे कहते हैं अंडे को सेना। तो वो अंडे को सेती है जिससे कुछ दिनों बाद उसमें से चूज़े निकलते हैं। इसी तरह सिल्क फीमेल मोथ जो होती है वो भी क्या करती है, वो अंडे देती है और उनको हैच करती है, और उसमें से क्या निकलते हैं फिर उसमें से कैटरपिलर निकलते हैं या सिल्क वॉर्म निकलते हैं, जिनको हम सिल्क के कीड़े भी कह देते हैं। They grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of the life history called pupa. तो आहिस्ता आहिस्ता ये सिल्क वॉर्म बड़े होते हैं और नेक्स्ट स्टेज में जब ये जाते हैं उसे कहते हैं pupa. It first weaves a net to hold itself. और ये क्या करता है, ये एक जाल बुनता है ताकि ये उसके अंदर रह सके। तो ये इसका एक तरह से घर होता है छोटे से प्यूपा का। Then it swings its head from side to side in the form of figure of eight. तो ये अपने सिर को इस तरह से घुमाता है जिस तरह से जो है गिनती का आठ बनता है। तो उस फॉर्म में ये घुमाते घुमाते क्या छोड़ता है, ये ये एक जाल सा छोड़ता है, एक फाइबर छोड़ता है। देखिए आगे लिखा हुआ है, during these movements of the head the caterpillar secretes fibre made up of a protein which hardens on exposure to air and become silk fibre. तो अपने सिर को ये इस तरह से हिलाता है जैसे कि गिनती का आठ बनता हो, और उसके मुंह में से एक प्रोटीन निकलता है जो हवा के कांटेक्ट में आते ही हार्ड हो जाता है और यही silk fibre होता है। Soon the caterpillar completely covers itself by silk fibre. और जल्दी ही ये खुद को silk fibre से कवर कर लेता है। This covering is known as cocoon. इस कवरिंग को कोकून कहते हैं। The further development of pupa into moth continues inside the cocoon. और इस प्यूपा की डेवलपमेंट चलती रहती है जब तक ये कंप्लीट मोथ नहीं बन जाता, पूरा बड़ा सिल्क वॉर्म नहीं बन जाता। Silk fibres are used for weaving silk cloth. और इन फाइबर का इस्तेमाल ही कपड़ा बनाने में किया जाता है। Can you imagine that the soft silk yarn is as strong as comparable thread of steel. तो इसका मतलब ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। अगर दोनों एक ही साइज़ के हम स्टील थ्रेड लें और सिल्क लें तो दोनों की जो स्ट्रेंथ होती है वो इक्विवेलेंट ही होती है। आगे देखिए, the silk yarn और thread is obtained from the cocoon of the silk moth. तो सिल्क यार्न हमें कोकून से मिलता है, जो ये silk moth होती है इसके। There is a variety of silk moths which look very different from one another. तो अनेक तरह की silk moth होती है जो एक दूसरे से अलग-अलग दिखाई देती है और इसी वजह से उनका जो प्रोड्यूस्ड सिल्क होता है वो भी अलग-अलग होता है।
And the silk yarn they yield. Yield का मतलब होता है बनाना या आउटपुट देना। तो किसी भी चीज़ की जो आउटपुट होती है उसे यील्ड कह देते हैं। तो जो सिल्क यार्न ये बनाते हैं इज़ डिफरेंट इन टेक्सचर. उनके द्वारा दिया गया जो silk fibre होता है उसका टेक्सचर कैसा कैसा हो सकता है, कोर्स मतलब मोटा हो सकता है silk fibre, स्मूथ हो सकता है और शाइनी हो सकता है। इस तरह से अलग-अलग silk moth के द्वारा दिया गया silk fibre अलग-अलग गुणों वाला होता है। दस tussar silk, muga silk, kosa silk etcetera. तो इस तरह से अलग-अलग silk moth अलग-अलग तरह का, अ, silk fibre प्रोड्यूस करती हैं। तो उसके उदाहरण दिए गए हैं जैसे कि टसर, मूगा, कोसा सिल्क, इस तरह से अलग-अलग सिल्क होते हैं। The most common silk moth is the mulberry silk moth. तो सबसे आम तौर पर जो पाए जाने वाला silk moth है वो है mulberry silk moth. The silk fibre from the cocoon of this moth is soft. तो मलबरी silk moth जो होता है ये शहतूत के पेड़ों पर पाला जाता है क्योंकि ये शहतूत के पत्ते खाकर जिंदा रहते हैं और silk fibre प्रोड्यूस करते हैं। The silk fibre from the cocoon of this moth is soft, lustrous and elastic and can be dyed in beautiful colour. तो मलबरी silk moth से जो फाइबर मिलता है वो काफ़ी सॉफ्ट होता है, लस्ट्रस होता है मतलब चमकीला, इलास्टिक होता है और उसे अलग-अलग कलर में डाई भी किया जा सकता है, रंगा जा सकता है। सेरिकल्चर और culture of silk worms is a very old occupation in India. तो silk moth को पालना एक काफ़ी पुराना व्यवसाय है इंडिया के अंदर। India produces plenty of silk on a commercial scale. तो इंडिया बहुत ज़्यादा सिल्क प्रोड्यूस करता है कमर्शियल स्केल पे बेचने के लिए। आगे है activity 3.5, collect pieces of silk cloth of various type and paste them in your scrap book. तो अपनी स्क्रैप बुक के अंदर अलग-अलग तरह के silk cloth को पेस्ट कीजिए। You can find them in a tailor shop. आप किसी टेलर की शॉप पे या जैसे, अ, जो लेडीज़ कपड़े सिलती हैं वहाँ से आप कलेक्ट कर सकते हो छोटे-छोटे टुकड़े अलग-अलग तरह के सिल्क के। Among the heap of waste cut pieces. तो वेस्ट जो कट पीस होते हैं उनके पास उनमें से ले सकते हो, जैसे कतरन होती है कपड़ा कटने के बाद जो बचती है। Take help of your mother, aunt और teacher and identify the type of silk such as mulberry silk, tussar silk, eri silk, muga silk etcetera. तो आप अपनी मदर की या अपनी आंटी की हेल्प ले सकते हो ये पता करने के लिए कि ये किस किस तरह के सिल्क हैं। Compare the texture of these silks with that of the artificial silk.
तो इनका जो टेक्सचर है कि ये इनका जो स्टफ है, जो कपड़ा है, वो किस तरह का है और वो आर्टिफिशियल सिल्क से किस तरह से भिन्न है। Which contain synthetic fibre. Artificial silk के अंदर क्या होते हैं? Synthetic fibre, man made fibre जो लैब के अंदर बनाए गए हैं। आगे देखिए, try and collect pictures of different moths whose caterpillars provide the various types of silk. तो आगे क्या करना है आपने इस एक्टिविटी में, अलग-अलग तरह की मोथ की पिक्चर कलेक्ट करनी है जिनके कैटरपिलर अलग-अलग तरह के सिल्क बनाते हैं। तो ये आप गूगल करके पता कर सकते हैं। Activity 3.6, take an artificial और synthetic silk thread and a pure silk thread. तो आप एक आर्टिफिशियल सिल्क का धागा लीजिए और प्योर सिल्क का धागा लीजिए। बर्न these threads carefully, और इन धागों को जलाइए बड़े ध्यान से। Did you notice any difference in the smell while burning? क्या आपको इन दोनों की स्मेल में कुछ अंतर नज़र आता है? अ, इसको ऐसे करना है कि पहले एक थ्रेड को जलाएं, उसको स्मेल करके देखें और उसको याद रखें कि कैसी स्मेल है, फिर साथ ही साथ ही दूसरे को जलाएं ताकि आपको डिफरेंस जानने में आसानी हो। Did it smell like burning of artificial silk और that of pure silk? तो इनकी स्मेल किस तरह से आती है? Can you explain why? तो क्या आप एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है? जब ये आप एक्टिविटी करोगे तो आप इसे एक्सप्लेन कर पाओगे। To remember, when the cocoon stage is reached in the life history of the silk moth, try the following activity. तो इस लाइफ हिस्ट्री को याद रखने के लिए आप ये एक्टिविटी कर सकते हैं। क्या एक्टिविटी करनी है? Activity number 3.7, photocopy figure 3.9, cut out pictures of the stages of the life history of the silk moth and paste them on pieces of cardboard और चार्ट पेपर। तो आपने जो फिगर 3.9 है उसके अंदर लाइफ हिस्ट्री का जो फिगर दे रखा है उसकी फोटोकॉपी कराएं और उसमें से ये पीसेस कट करके कार्डबोर्ड या चार्ट पेपर पे लगाएं। जंबल देम। उसके बाद इन छोटे-छोटे जो पीसेस हैं इनको चार्ट पेपर पे अगर लगा लेंगे हम तो ये थोड़े से हार्ड टोकन से बन जाएंगे, जिससे कि इनको जंबल करना आसान हो जाएगा। जंबल मतलब मिक्स करना। Now try and arrange the stages in the correct sequence in a cycle form. तो इनको मिक्स करने के बाद आपने फिर से इनको अरेंज करने की कोशिश करनी है, जैसे कि सीक्वेंस है लाइफ साइकिल की जो आपने क्वेश्चन में पढ़ी है। Whoever does it fast wins, और जो इनको जल्दी से करेगा वो जीत जाएगा। मतलब कई बच्चे मिलके जब इस एक्टिविटी को करेंगे तो ये एक तरह से खेल-खेल में सीखने वाला काम है।
You may also describe the life history in your own words. और आप लोग life history of silkworm को अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। Write it down in your scrap book. तो आप अपनी स्क्रैप बुक के अंदर इसे लिख सकते हैं अपने वर्ड्स में और अपने टीचर को चेक करा सकते हैं। तो ये सभी एक्टिविटी बच्चों आपने ट्राई करनी है। थोड़ी सी कोशिश तो करनी पड़ेगी इन सब एक्टिविटी के लिए। जब आप कोशिश करोगे तभी कामयाब होंगे। तो इसलिए आप सब इन एक्टिविटीज़ को ज़रूर करें। आशा करता हूँ ये लेक्चर आपको समझ आया होगा, और अगर समझ आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then good bye and take care.